Hey guys, what's up? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है किरन तो यार आप सभी लोग देखी पा रहे होंगे कि अभी स्मार्टफोन के प्राइसे बढ़ चुके हैं और कहीं न कई इसी वजह से जो हमारी 10,000 की प्राइस की कैटेगरी में आने वाले स्मार्टफोन से न वहाँ पर काफी जादा गाप आगिया है, in fact अगर देखा जाए न तो 10,000 की प्राइस रेंज में ऐसा कोई भी स्मार्टफोन यह या फिर बहुत कम ऐसे स्मार्टफोन है जो कि एकदम वैल्यू प्रोबाइट करते हैं और इसी गाप को फिल करने के लिए इंडिया में बहुत ही जल्ट रेड्मी 9 सीरीज लाँच होने वाली है, जी हाँ आज in fact रेड्मी 9 सीरीज के काफी सारे स्पेसिफिकेशन्स निकल के आ चुके हैं और वैसे बता दू, रेड्मी 9, रेड्मी 9A and रेड्मी 9C ये तीन स्मार्टफोन लाँच होंगे इस सीरीज के अंदर क्या क्या स्पेसिफिकेशन्स होंगे, किस प्राइस में ये फोन हमें इंडिया में देखने को मिलने वाले हैं और कब तक ये फोन इंडिया में लाँच जाएंगे, इन ही सब के बारे में आज के इस वीडियो में टिटेल पर डिसकस होने वाला है तो बिड़ा को टाम इसके शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहूंगी मैंने एक नया चैनल क्रियेट का लिया है चैनल का नाम है क्रेजी किरन और जिस तरह का इसका नाम सजेस्ट कर रहा है न उसी तरह की crazy and fun वीडियो आपको इस चैनल मर देखने को मिलेगी surprisingly मैंने अपना पहला वीडियो भी डाल दिया है अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो यार जाके देखो और मुझे बताओ आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा क्या आप लोगों के feedback से लिंक मैंने नीचे description में दिया हुआ है खेर अब ही आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं सबसे पहले Redmi 9 से तो ये smartphone काफी दिनों से बहुत जाला है इसके leaks, rumors निकल आ रहे हैं काफी सारी certification site पर भी आ चुका है आज तो सारे specifications भी हमें पता लग चुके हैं तो सबसे पहले अगर display से शुरुआत करूँ तो phone के अंदर 6.53 inches की full HD plus display होने वाली है water drop notch के साथ full HD plus इस पर ध्यान दीजिए क्योंकि इससे पहले इस phone के I mean basically Redmi 9 के जितने भी producer आए है Redmi 8, 8A, 7 series के कभी भी हमें full HD plus display नहीं देखने को मिली है पहली बार full HD plus मिल रहा है तो ये इस phone की एक बेन USB होने वाली है काफी खास feature होने वाला है इस phone का बाकि इसके अलावा phone का जो look है, design है अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो एक website पर ये phone पूरा leak हो चुका है इस website के through अगर आप phone के design अगरा को ध्यान से देखोगे तो आपको पता लगेगा Redmi Note 8 और जो Poco X2 है, उसका मिलता जुलता सा mixtran है, basically जो quad camera setup है वो Redmi Note 8 की तरह दिया हुआ है और बाकी में जो इसमें circular ring दियो हुई है वो Poco X2 की तरह देखने को मिल रही है and by the way, उस circular ring में ही आपको fingerprint scanner भी देखने को मिल जाएगा यहाँ पर but anyways, अभी यहाँ पर अगर processor को भी अगर देखा जाए ना तो Mediatek का Helio G80 chipset इस phone के अंदर हमें देखने को मिलने वाला है and यार, यह G80 काफी powerful chipset होने वाला है अगर आप gaming वगेरा भी करना पसंद करते हो definitely आपके लिए एक अच्छी खासी choice बन सकती है but शायद से आप लोगोंने ध्यान दिया होगा कि Realme ने जो Realme Narzo 10 launch किया था ना, उसके अंदर भी same ही chipset था 12,000 की price में वो इस smartphone launch हुआ था लेकिन HD plus display थी definitely यहाँ पर full HD plus display मिल रही है processor same है तो इस case में तो मैं बोल सकती हूँ कि यह जो Redmi 9 है यह Realme Narzo 10 को definitely kill करने वाला है वैसे अभी तक तो जिस तरह के features बताये जा रहे है full HD plus display हो और एक अच्छा खासा powerful processor इन दोनों के हिसाब से तो मैं बोल सकती हूँ phone काफी जादा promising होने वाला है बट हाँ यही पर एस phone के जो quad camera setup है यह भी मुझे कापी हद तक satisfied कर रहे हैं क्योंकि 13 megapixel का primary camera lens निकलती आ रहा है 8 megapixel का wide angle camera lens होने वाला है 2 megapixel का depth sensor and 5 megapixel का macro lens यह ध्यान देने वाली बात है क्योंकि अब इससे पहले तक हमें जो 2 megapixel का macro lens मिलता था ना वो वैसे भी इतना कुछ खास काम का होता नहीं था क्योंकि ना तो उसमें इतने अच्छी खासे detailing होती थी और मेरे हिसाफ से वो एक तरीकी का gimmick ही होता था वैसे यही पर अगर फ्रेंट के बारे में भी बात ही जाएना तो 8 megapixel का फ्रेंट कैमरा बताया जा रहा है वाटर रॉप नौच के अंदर मेरे हिसाब से तो बैटरी डिपार्टमेंट भी काफी सही होने वाला है क्योंकि 5020 mH की बैटरी देखने को मिलेगी वैसे यह बैटरी हमें इतनी 5000 mHT की बैटरी पहले की इस सीरीज में भी देखने को मिलेगी है लेकिन अच्छी बात पताई कि हम 18W का Fast Charger बॉक्स के अंदर देखने हो मिलेगा अगर यह जो पूरा फोन है ना ओवराल प्राकेज तो मुझे काफी जादा सही लग रहा है अगर सही प्राइस में यह स्मार्टफोन लाँच हो जाता है तो इसकी प्राइस के बारे में भी बात करें हैं लेकिन उससे पहले देख लेते हैं कि रेड्मी 9A और रेड्मी 9C में किस तरह के फीचर्स मिलने वाले हैं तो एक्चुली में जो लीक सबी तक टिकल के आया है उसके अकॉर्डिंग अगर बताऊ तो दोनों पूर काफी हद तक सिमिलर ही होने वाले हैं कुछ-कुछ डिफरेंस है बट सिमिलर ये होने वाले हैं कि दोनों ही फोन के अंदर आप लोगों को 6.53 इंचेस की HD Plus दिस्प्ले देखने को मिलेगी दोनों ही फोन के अंदर 5000 mAh की बैटरी बताई जा रही है 10W के चार्जिंग के साथ बट डिफरेंस जो है वो ये है कि Redmi 9C के अंदर Mediatek का Helio G35 चिपसेट दिखाया जा रहा है जबकि Redmi 9A के अंदर Mediatek का Helio G25 चिपसेट बताया जा रहा है दोनों ही फोन के अंदर 5MP के front cameras बताया जा रहा है लेकिन rear cameras में changes है कुछ जैसे की Redmi 9C के अंदर दिखाया गया है कि triple rear camera setup देखने को मिलेगा 13 plus 5 plus 2MP का जबकि Redmi 9A है उसमें बताया जा रहा है 13 plus 5MP के dual rear camera setup हमें देखने को मिलेंगे तो अभी अगर इन तीनों phone की price के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो Redmi 9A और 9C है ना उसकी price कुछ time पहले निकल के आई थी और इस leak के through अगर बताऊ ना तो यह price European prices निकल के आई है यहाँ पर Redmi 9A का price दिखाया गया है कुछ 8,000 करीब और Redmi 9C का price दिखाया गया है कुछ 11,000 रुपे करीब definitely यह European prices है इंडिया में जब आएगा obviously इस से कम की price में यह दोनों phone हमें देखने को मिलेंगे बट वही पर interesting बात यह है कि जो Redmi 9 है ना उसका price काफी जगे दिखाया गया है Philippines की कुछ website पर इस phone का price डाल दिया है साड़े 10,000 इसका price बताया जा रहा है मैं अगर बोलू तो इंडिया में जब यह phone आएगा तो obviously Realme के Narzo 10 के साथ compete करने वाला है उस हिसाब से तो 12,000 से तो कम definitely इसका price होने वाला है मुझे जहां तक लगता है 11,000 के price के आसपास यह phone हमें इंडिया में देखने को मिलेगा Twitter पर काफी लोग बोल रहे थे 10,000 के price में देखने को मिलेगा Honestly मुझे ने लगता है कि 10,000 के price में launch होगा कुछ 11,000 के price में देखने को मिलेगा यह phone most probably बाकी अभी अगर बात की जाए कि आखिर यह smartphone हमें इंडिया में कब देखने को मिलेगा तो अगर देखो 25th of June यह एक date निकल की आई है ऐसा कहा जा रहा है कि वेतनाम में यह 25th of June को launch होने जा रहा है and honestly कुछ leaks के according बता हूँ न तो ऐसा भी कहा जा रहा है कि उसी तारिक को इंडिया में भी launch हो सकता है लेकिन मुझे इसमें थोड़ा सा doubt लगता है क्योंकि अभी 11 तारिक को Mi Notebook launch होने जा रही है hopefully इस launch event से हमें कुछ ना कुछ hint पता लग जाए Redmi 9 सीरीज के launch के बारे में आपको काफी कुछ पता लग गया होगा इन तीनों smartphone के बारे में अगर आप लोगों को ये वीडियो कहीं पर भी थोड़ी भी useful लगी तो इस वीडियो को like जरूर से करिएगा बागी मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में